मानसरोवर यात्रा अगर आपको पहले करनी होती थी तो आपको चाइनीज़ वीज़ा चाहिए होता था, तभी आप ये यात्रा कर सकते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगर अब आप यात्रा करना चाहते हैं तो देश में रहकर ही, यानी भारत में रहकर ही आप दर्शन कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको उत्तराखंड जाना पड़ेगा। उत्तराखंड सरकार ने एक ऑल्टरनेट रूट जो है उसके बारे में जो है वो निकाला है ताकि जो भारतीय हैं वो यहीं पर रहकर दर्शन जो है वो कर सकें। इसके लिए अगर आप दिल्ली से जा रहे हैं तो चार से पांच दिन आपको लगेंगे दर्शन करने के लिए। यहां से आपको काठगोदाम जाना होगा, काठगोदाम से धारचूला, धारचूला से बुद्धि, फिर नाभीडांग, नाभि, ये सारा का सारा जो ये रास्ता है आप गाड़ी में बैठकर तय कर सकते हैं। आखिर का जो रास्ता है लगभग दो किलोमीटर का, वो खड़ी चढ़ाई है, वो आपको पैदल तय करनी पड़ेगी। जो हाइट है वो साढ़े सत्रह हजार फीट की है। वहां से ओल्ड लिपू पार्क पास से आपको जो कैलाश के दर्शन है वो लगभग 50 किलोमीटर के आसपास है। आप दर्शन जो हैं वो नेकेड आई से भी कर सकते हैं। ये एक बड़ी खुशखबरी है भारतवासियों के लिए, क्योंकि पिछले दो तीन साल से यात्रा हो नहीं रही थी, पहले कोविड के कारण और फिर भारत और China के बीच में जो टेंशन थी उसे लेकर ये यात्रा नहीं हो रही थी। अभी हालांकि ये यात्रा फिर भी शुरू हुई है, एक मई से ये यात्रा शुरू हुई थी, लेकिन इस बार जो रूल्स एंड रेगुलेशन है China ने बहुत स्ट्रिंजेंट कर दिए हैं। वीजा लेना इतना आसान नहीं है और साथ में ये यात्रा इस बार एक्सपेंसिव भी बहुत हो गई है। पहले जहां पे आपको नब्बे हजार रुपए सिर्फ देने होते थे, लेकिन इस बार जो है एक लाख पिचासी हजार रुपए आपको देने होंगे अगर आपको यात्रा के लिए जाना होगा। तो इस करके ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। उत्तराखंड की एक टीम जो है पूरे इन इलाकों में घूमी थी, उसने एक रिपोर्ट भी बनाई है। उत्तराखंड सरकार को वो जल्द ये रिपोर्ट सौंपेगी जिसके ऊपर वो निर्णय लेंगे। इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है उसने भी जो बेस ऑफ द जहां ओल्ड लिपू लेक पास का जो बेस है वहां तक उन्होंने सड़कें जो हैं वो बना ली हैं, यानी आपका जो सफर है वो इतना कठिनाईदार भी नहीं होगा।